गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे worksheet नंबर 34, सब्जेक्ट है विज्ञान, क्लास है सेवेंथ और डेट है 17 फरवरी। हमारा टॉपिक चल रहा है पादपों में पोषण। आज हम अपनी इस worksheet में पादपों में पोषण की अन्य विधियां देखेंगे। तो हमारा है विषम पोषी प्रणाली। विषम पोषी प्रणाली क्या है? पादपों में पोषण की एक प्रणाली होती है। ठीक है, पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इसे समझेंगे। कुछ पादप जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, अपने पोषण के लिए अन्य पादपों द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर रहते हैं। वे विषमपोषी प्रणाली का उपयोग करते हैं। कुछ पादप एवं अन्य सभी जीव अपने पोषण हेतु अपने दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं। क्या कहलाते हैं? विषमपोषी कहलाते हैं। तो एक बार हम समझ लेते हैं। इसमें कहा गया कुछ पादप जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। ठीक है, कुछ पादप ऐसे भी होते हैं, कुछ पेड़ पौधे ऐसे भी होते हैं जिनमें क्लोरोफिल जो होता है वो नहीं पाया जाता। जब क्लोरोफिल नहीं पाया जाएगा तो अपना भोजन वो खुद नहीं बनाएंगे। ठीक है, खुद अपना भोजन नहीं बना सकते। जब खुद अपना भोजन नहीं बना सकते तो उन्हें पोषण के लिए, अपने पोषण के लिए कहीं ना कहीं से भोजन चाहिए। तो भोजन कहाँ से लेते हैं? अन्य पादपों द्वारा, यानी जिन पेड़ पौधों में क्लोरोफिल पाया जाता है, जो भोजन बनाते हैं, उनसे क्या करते हैं, ये खाद्य लेते हैं। ठीक है, उनके खाद्य पर निर्भर रहते हैं। इस तरीके से पोषण लेने वाली जो प्रणाली होती है यही बोली जाती है विषमपोषी प्रणाली। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। आप उसके साथ साथ विषमपोषी क्या कहला, कौन कौन जो होते हैं विषमपोषी कहलाते हैं। विषमपोषी में आते हैं कुछ तो ऐसे पादप होते हैं जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते, और अन्य सभी जीव क्या कहलाते हैं, विषमपोषी कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि यह अपने पोषण हेतु दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं, इसलिए क्या कहलाते हैं, विषमपोषी कहलाते हैं। ठीक है, अब देखते हैं हमारे कुछ प्रश्न दिए गए हैं, उन्हें अब हम सोल्व कर लेते हैं। सबसे पहला है, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में सही विकल्प का चयन करें। हमें प्रश्न दिए गए हैं और यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं, जो सही है हम वहाँ पर उसका उस पर टिक कर देना है हमें। पहला प्रश्न है, कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम क्या है? ठीक है, यानी जो वाला जो पादप है जो कीटों को पकड़कर खाता है, ठीक है, अपना आहार बनाता है, कौन सा पादप है? इनमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं, अमरबेल, घटपर्णी, सूरजमुखी या गुलाब। इसका आंसर है बी, घटपर्णी। ठीक है, और इन्हें क्या कहते हैं? कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप को कहते हैं कीटभक्षी। आपको ध्यान रखना है, क्या कहते हैं? कीटभक्षी। घटपर्णी जो है एक कीटभक्षी पादप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन परजीवी है? यहाँ पर पूछ रहा है परजीवी। घटपर्णी है कीटभक्षी, लेकिन अब पूछ रहा है हमसे परजीवी। ऑप्शन दिए गए हैं लाइकेन, अमरबेल, घटपर्णी या राइजोबियम। तो इन सब में से जो अमरबेल है, अमरबेल होता है परजीवी होता है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ से बी ऑप्शन। अमरबेल क्या है? परजीवी है, हमारे इसका बी ऑप्शन हो जाएगा सेकंड का। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हमारा अब, वीनस फ्लाई ट्रैप क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, स्वपोषी कीटभक्षी, विषमपोषी कीटभक्षी, मृतजीवी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है बी ऑप्शन। जो वीनस फ्लाई ट्रैप है ये विषमपोषी कीटभक्षी पादप होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। ठीक है, आप बी ऑप्शन पे इसे टिक कर दोगे। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, अब एक फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। जब कोई कीट इसके घड़े में प्रवेश करता है तो यह उसके रोमों के बीच फंस जाता है, वह पादप कौन सा है? क्या कहलाता है वह पादप? वह पादप कहलाता है कीटभक्षी पादप। ठीक है, आपने जब हमने इससे पिछली worksheet की थी तो उसमें इसका चित्र भी दिखाया गया था। जो कीटभक्षी पादप होते हैं वो क्या करते हैं, कीटों का भक्षण करते हैं, ठीक है, अपने पोषण के लिए। तो इसका यहाँ से हमारा सब बी आंसर ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अब क्वेश्चन फिफ्थ है, रिक्त स्थान भरिए। हमें रिक्त स्थान भरने हैं। सबसे पहला है कीटभक्षी पादप जहां मृदा में डैश की कमी होती है उगते हैं। कहाँ पर उगते हैं? जिस मृदा में नाइट्रोजन की कमी होती है, जिस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है वहाँ पर कौन से पादप उगते हैं? कीटभक्षी पादप उगते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या लिख देना है? नाइट्रोजन लिख देना है। बी है हमारा परजीवी जिस पादप पर आरोहित होते हैं वह पादप डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? परपोषी कहलाता है। तो यहाँ पर आप क्या लिख दोगे? परपोषी लिख दोगे। नेक्स्ट है हमारा कीटभक्षी पादप डैश कहलाते हैं। तो इसका आंसर हमें कैसे लिखना है? इसका आंसर इस तरीके से लिख देना है, कीटभक्षी पादप कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप कहलाते हैं। ठीक है, इसका आंसर हम इस तरीके से पूरा लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारा अब अमरवेल की विशेष संरचना जिसके द्वारा यह अपना भोजन परजीवी पादप से प्राप्त करता है, क्या कहलाती है वो? वो कहलाती है चूसक अंग। ठीक है, यानी जिससे चूसता है वो। तो यहाँ पर क्या कर देंगे हमारा, यहाँ पर ये लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारा ई है, अमरवेल में पाई जाने वाली पोषण विधि कौन सी है? तो अमरवेल में कौन सी पोषण विधि पाई जाती है? विषमपोषी, क्योंकि वह परजीवी है, उसमें विषमपोषी विधि पाई जाती है पोषण की। सिक्स क्वेश्चन है हमारा अब, पीले रंग का रस्सीनुमा संरचना वाले परजीवी पादप का क्या नाम है? तो रस्सीनुमा संरचना वाले पादप का परजीवी पादप का नाम है अमरवेल। अमरवेल क्या है? एक परजीवी पादप है। ठीक है, तो इसका आंसर हम किस तरीके से लिख देंगे? आप उत्तर में अमरवेल लिख दोगे इसके। नेक्स्ट है हमारा सेवेंथ, इनमें से कोई दो उदाहरण लिखिए, निम्न के कोई दो उदाहरण लिखिए। परजीवी के दो उदाहरण लिखने हैं और कीटभक्षी पादप के कोई दो उदाहरण लिखने हैं। तो परजीवी का एक तो हो जाएगा अमरबेल, एक हो जाएगा जोंक, और जो जूं होती है वो भी परजीवी होती है। ऐसे बहुत सारे परजीवी होते हैं, आपको दो ही लिखने हैं, आप इन दोनों को इसके आंसर में लिख दोगे। नेक्स्ट है कीटभक्षी पादप, इसके भी दो उदाहरण लिखने हैं हमें, एक तो हो जाएगा घटपर्णी, एक हो जाएगा ड्रोसेरा। ठीक है, आप इन दोनों के आंसर इन दोनों के उदाहरण में लिख दोगे, या आप घटपर्णी और उसकी जगह वीनस फ्लाई ट्रैप भी लिख सकते हो। आपको जो आसान हो, जो याद करने में आसान हो, उन दोनों को आप लिख सकते हो, ठीक है। घटपर्णी तो आसान है, उसका ड्रोसेरा भी आसान है, अगर चाहो तो आप ये भी लिख सकते हो। ये भी क्या है, कीटभक्षी पादप है। नेक्स्ट है हमारा लास्ट क्वेश्चन है, विषमपोषी प्रणाली किसे कहते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है हमारा विषमपोषी प्रणाली के बारे में। विषमपोषी प्रणाली कौन सी होती है? कुछ पादप जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता अपने पोषण के लिए अन्य पादपों द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। वैसे ये कौन सी प्रणाली होती है? विषमपोषी प्रणाली होती है। लेकिन हमें इसका आंसर किस तरीके से लिखना है वो भी एक बार देख लेते हैं। एट्थ क्वेश्चन का आंसर हम इस तरीके से लिख देंगे। कुछ ऐसे पादप जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता अपने पोषण के लिए दूसरे पादपों द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर रहते हैं, इसे ही विषमपोषी प्रणाली कहा जाता है, ठीक है। इस तरीके से इसका आंसर हम लिख देंगे। तो आज की हमारी worksheet थी जिसमें आठ क्वेश्चन थे, हमने अब डिस्कस किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और comment करके ज़रूर बताना। Thank you, thanks a lot.